ममता मई करुणा के सागर सुखदायनी हे मिनी माता, हे मिनी माता ओ हे मिनी माता, हे मिनी माता ओ हे मिनी माता। ममता मई करुणा के सागर सुखदायनी हे मिनी माता। धोखा दे के मारे गुरु ला हमार रे बहिरी तुहर जीना बेकार। ये तो स्टेज में एक घंटा चलते सर, है ना।
हम्म।
बलिदानी राजा के बाहुक दोनों भाई, अखाड़ा प्रवीण सरहा यौ जोधाई। सरहा बड़े भैया जे कर ले जोधाई छोटा, सरहा बड़े भैया जे कर ले जोधाई छोटा। होरा बांधा में लड़िन बिना हथियार के, अरे धरे रहिन शुक्ला सार लोटा, आज धरे रहिन शुक्ला सार लोटा।
नमस्कार और जय जोहार संगवारी हो, मैं दिलीप कुमार, आप मन देखत हो हमार Mor Mitan channel. संगवारी हो, आज हमारे बीच में बैठे हैं पंथी सम्राट भगत गुलेरी जी। आज इखर संग गोठ बात करबो जानबो इखर बारे में, तो बिल्कुल आप मन बने रहो संगवारी हो। तो ज़्यादा देर ना करते हुए सीधा मैं गोठ बात की शुरुआत करता हूँ गुलेरी जी से। सर, सबले पहले आप मन के बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में।
धन्यवाद।
जी सर, आप मन पंथी सम्राट हो, कहीं ना कहीं आप मन के जो पंथी गीत है लोगन मन बहुत पसंद करते और बहुत चलत रहते आप मन के गीत है। आप मन ये बताओ सबले पहली कि आप मन के जन्म कब होइसे, कहाँ रहना होते, पढ़ाई लिखाई कहाँ तक हो है?
सबसे पहली सबोला जय सतनाम। मोर जन्म डेट है चार सात इकहत्तर। मोर निजी ग्राम है पेंड्री, बिलासपुर, और करीब बीस साल करीब हो गए, बीस पच्चीस साल मैं यहाँ भी हूँ और दोनों जगह घर है पामगढ़ में।
जिला पामगढ़ में। सर, आप मन हा पंथी गीत कब से गात आत हो, पंथी नृत्य भी आप मन करत रहे हो, तो कब से शुरुआत हो इसे एला हमार दर्शक संगवारी मन ला विस्तार से बताओ।
मोर पंथी पहली नाच करत रहेन तो सन उन्नीस सौ अस्सी से बचपन से हम पंथी नाचेन कम से कम दस साल।
हम्म।
और दस साल जैसे कि अट्ठारह सत्रह अट्ठारह साल की उम्र हुई वहाँ से मैं कलाकारी करत हूँ और करीबन आज तीस पैंतीस साल हो गए।
और मोर पढ़ाई लिखाई के जहाँ तक बात है तो मैं एम एल एल बी हूँ, पेशे से वकील हूँ।
हम्म। जी।
और
जी आप मन तो कैसे ये पंथी क्षेत्र से जुड़ाव होइस आप मन के? बचपन में आप मन कौन ला देखा हो तो लगे कि नहीं महू पंथी नाचूं, महू गाना गाहूँ, पंथी गीत गाहूँ, कैसे आप मन ला प्रेरणा मिले रही से ये सब चीज ला आप मन हा कैसे देखत रहे हो शुरुआत में?
बचपन से भी मोर माता पिता मन चौका गात रही हैं। अब उनकर से मोला प्रेरणा मिली और मेला उला जावन तो सब ला पंथी नाचत देखन, तो वहीं से मोर ये पंथी के शुरुआत हुई। ओकर बाद धीरे धीरे आज तक जो भी है वो आज तक बाबा गुरु घासीदास जी के और जनता मन के आशीर्वाद से मोला मया दुलार मिलत आत है।
जी तो सबले पहले आप मन हा कौन से गांव में अ, पंथी नृत्य करे रहे हो और वो दौरान कैसे रही से अपन के अनुभव हा?
गांव से शुरुआत करें, गांव में पहले सीखे ना एक दो महीना, ओकर बाद मेला के समय आई गिरौद के, तो वहाँ गए, वहाँ से मोला सबसे पहली स्वर्ण पदक मिले रही।
अच्छा।
इतके मतलब हमन के रात और दिन एक कर दिए रहे।
हम्म।
वो समय जो राजमहंत रही से दीवानचंद सोनवानी, राम सनही सोनवानी, नयनदास कुर्रे, सावलदास महिलांगे और आस्करन दास गुरु, रुद्र गुरु, एमन सब मोला अतका पसंद करीन और उनकर ज़्यादा श्रेय है तो उनकर श्रेय ला देख के और जनता के प्यार देख के मोर मन में ये जागिज के कलाकारी करूँ करके।
हम्म। तो शुरुआत में आप केवल नृत्य करत रहे हो?
शुरुआत में नृत्य करें, ओकर बाद बैठ के कम से कम चार पाँच साल तक ले केवल पेटी और तबला में जगह जगह जाके जहाँ भी जयंती होए नहीं बुलावे तब होल जावन, और वहाँ से जाके प्रचार प्रसार चालू हुई।
चालू होई से।
हाँ।
तो गीत गाए के फिर क- शुरुआत कैसे करे हो, कखर मार्गदर्शन मिली आप मला नहीं पि- पंथी गीत अब गाना चाहिए, आप ना, ना- नाचत तो हो, मैं पंथी नृत्य करत हूँ, अब गीत भी गाना है, कैसे अब शुरुआत हुई ओकर?
अब देखें सब मन ला कि सब गीत गावत हैं तो मोर मन में प्रेरणा जागी कि अब गीत गाया जाए। ऐसे तो चौका में भी गात रहे, हारमोनियम बजात रहे, और ओकर बाद एकल कम से कम पाँच साल साल पाँच साल तक ले अकेला प्रोग्राम गीत गावत देवा। शुरू आठ नौ बजे से चालू करें तो ये आठ नौ बजे सुबह हो जाए, रात भर अकेला, एक तबलाहा रहा, एक झुमका वाले और मैं खुद हारमोनियम बजा के।
रात भर अकेला? हम्म। हम्म।
ओकर बाद सोचे कि अब टीम बनाया जाए, तो टीम बनाया जाए तो अब टीम में अब पंद्रह बीस कलाकार की ज़रूरत पड़ी।
हम्म। हम्म।
तो फिर मैं ईमन ला देखे हूँ, ए मोर बाई जी जानकी गुलेरी और किरण भारती दोनों बहिनी एमन कई जगह प्रोग्राम में जावे हैं तो देखे हो तो नहीं अब गायिका की भी ज़रूरत है तो एकर से संपर्क बनाए और फिर टीम बना के फिर चालू करें।
हम्म। जी।
हाँ सबसे मोर पहली कैसेट आई मिनी माता जी के गाथा और गिरौदपुरी घर बैठे गिरौदपुरी धाम।
हम्म। अच्छा। हम्म।
ये कैसेट मन सबसे शुरू आई नौकर बाद आज के समय में कम से कम तीस चालीस कैसेट मार्केट में चलत है।
जी तो कौन से सन रही से जेमे पहले कैसेट अपन निकाले रहो कौन से सन में कैसे शुरुआत करे रहो काखर अ, माध्यम से आप मन के रिकॉर्डिंग हो रही से?
रिकॉर्डिंग हो रही से सबसे पहली मस्तूरी में करीबन वही स, अब डेट तो फिक्स याद नहीं होते लेकिन मस्तूरी में सबसे रिकॉर्डिंग हुई।
हम्म
ओकर बाद वो सफल नहीं हो पाई तो सुंदरानी जो रायपुर में है वो मोला बुलाई और वहाँ गए तो वहाँ से वो कैसेट मन दस बारह ठी पहली हुए वो कैसेट मन फिर वहाँ से चालू हुई। फिर जतका स्टूडियो है सब ऑफर करीन
हम्म।
Shri Ram Rathore S B music और छत्तीस ये बिलास बिलासपुर में एक और रही से वह वहाँ से सात आठ कैसेट निकली।
हम्म।
फिर एस जी रही से जो दो तीन थी कंपनी मन बंद हो गए।
हम्म।
ओकर बाद श्री श्री राम राठौर के में आठ दस ठी ओमा होइस। ओकर बाद अपन आकाश भाई के में भी दो चार गीत है जो पोस्टर बैनर आपके सामने लगे हैं।
हम्म। जी। हम्म।
और अभी अभी एवीएम स्टूडियो में दो गीत देखे आए हैं और रिकॉर्डिंग हो चुके हैं।
जी।
शूटिंग नहीं हो एकर नाम से नहीं निकली यहाँ तक गिरौद मेला के समय वो निकल सकत है।
जी। तो एक आठ पंथी गीत सुन लेते कहा हैं सर ओकर बाद तो गोठ बात तो जारी रही।
जी जी। मोर सबसे फेमस गीत जेमा मैं फेमस हुए आल छत्तीसगढ़ ही नहीं अन्य प्रांत में भी राजा गुरु बालक दास जी के जो गीत ला गाय बर डरावें जय बोले बर डरावें तो मैं औरा बांधा गए वहाँ जहाँ ओकर 1960 में हत्या हुए है औरा बांधा जाके दो तीन बार वहाँ जानकारी लिए हूँ और जानकारी लेहे के बाद फिर मैं मोर मन में जागिस कि ये एकर गीत तैयार करना जाए किया जाए।
हम्म।
तो सबसे पहली मोर कैसेट निकली ओमा मैं एक गीत गाए वो ज़बरदस्त फेमस हुई जो आज भी फेमस है जहाँ भी जाबे वो गीत के डिमांड आथे।
जी। डिमांड आथे जी।
धोखा दे के मारे गुरु ला हमार, रे बैरी तुहर जीना बेकार। धोखा दे के मारे गुरु ला हमार, रे बैरी तुहर जीना बेकार। ये तो स्टेज में एक घंटा चलते सर, है ना।
हम्म।
बलिदानी राजा के बाहुक दोनों भाई, अखाड़ा प्रवीण सरहा यौ जोधाई। सरहा बड़े भैया जे कर ले जोधाई छोटा, सरहा बड़े भैया जे कर ले जोधाई छोटा। होरा बांधा में लड़िन बिना हथियार के, अरे धरे रहिन शुक्ला सार लोटा, आज धरे रहिन शुक्ला सार लोटा। ये गीत में मोला आल छत्तीसगढ़ जाने के चालू हुई।
जी बहुत सुघर सर। ओकर बाद अउ कौन कौन से आप मन के पंथी गीत आइस?
ओकर बाद जैसे कि मिनी माता भी मैं फेमस हुए। ओकर बाद भुजबल महंत के डोला जेला कोनो नहीं जाने तो सोलह छत्तीसगढ़ में परोसे हूँ। मिनी माता के भी कोनो नहीं गावे, ओहू ला आज परोसे हूँ तो आज पूरा छत्तीसगढ़ मिनी माता के गीत गाते है। बालक दास के तो जय तक नहीं बोला हुआ है, लेकिन आज ऐसे कोई कलाकार नहीं है जो बालक दास के गीत नहीं गाते। तो कई जगह मोला मंच में सब बोलते हैं कि गुलेरी के देने कि आज बालक दास ला हम आज जिंदा रखे हैं, ऐसे करके ना ये आशीर्वाद मिलते जनता से।
जी। आप मन कहीं ना कहीं नवा नवा प्रयोग करे हो तो लोगन मन के बीच आप मन के एक अलग पहचान है, पंथी सम्राट हो आप मन छत्तीसगढ़ के। एक आठ ठन पंथी गीत सुनाते हो कहते हो सर, फिर और गोठ बात जारी रखते ना मन।
पंथी गीत अब हजारों गीत है, लेकिन फेमस गीत में मोर एक मिनी माता जी के गीत है।
जी सुनाओ।
ममता मई करुणा के सागर सुखदायनी, हे मिनी माता, हे मिनी माता ओ हे मिनी माता, हे मिनी माता ओ हे मिनी माता। ममता मई करुणा के सागर सुखदायनी, हे मिनी माता।
बहुत सुघर सर।
ऐसे
तो आप मन के स्वर में अभी कतेकन पंथी गीत होही?
अब गिने तो नहीं है, लगभग हजारों गीत हो सकते हैं।
अच्छा, केवल पंथी गीत किया हुआ अन्य भी छत्तीसगढ़ी गीत?
लगभग। सामाजिक पंथी छत्तीसगढ़ी तो मैं गावे नहीं करूँ और छत्तीसगढ़ी के माध्यम से मोला स्वीकार करबे नहीं करे।
हम्म, हम्म।
अचानक कोनो स्टेज में एको ठीक गाइयो देवे मांग में तो तुरंत बंद करा देते समाज कि आप के स्वर में छत्तीसगढ़ी हम नहीं सुनेंगे, ऐसे बंद करा देते।
हम्म, हम्म। अच्छा, अच्छा। जी।
यदि अभी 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 एक दो माह पहले रिकॉर्डिंग करके आए हूँ एवीएम में, तो एक बहुत बड़े प्रहार गीत है। समाज में गुरु घासीदास बाबा जी के बयालीस अमृत वाणी है, सत्ताईस मुक्तक है और सात उपदेश है। लेकिन वो सब चीज़ में केवल एक ही ऐसे गुरु घासीदास जी के उपदेश है जो मानव मानव एक समान।
एक समान।
आज तक कोई संत महापुरुष मानव मानव एक समान के नारा नहीं दिए, लेकिन गुरु घासीदास बाबा दीज।
जी।
तो अतका बड़े सतनाम धर्म के महापुरुष गुरु घासीदास जी ये संदेश ल दीज, तो ये सतनामी समाज बाबा गुरु घासीदास के संदेश ला स्वीकार नहीं करके अनेकों प्रकार के काम में उतरे लग गए हैं। ये मोला दुख लगी तो गीत ला मैं रचे हूँ।
अच्छा।
काबर का कमी है मोर गुरु बाबा माँ दीदी दाई, का कमी है मोर गुरु बाबा माँ दादा भाई, तो काबर बनत हो ईसाई। जब गुरु घासीदास बाबा में मैं जनता से पूछता हूँ भी, गुरु घासीदास बाबा के संदेश में, ज्ञान में, उपदेश में कोई कमी है क्या? तो ताली बजा के बताओ, तो ताली बजाते कोई कमी नहीं है। पुरुष वर्गल पूछता हूँ, महिला वर्गल पूछता हूँ। पूछे के बाद ये गीत लगाता हूँ कि का कमी है मोर गुरु बाबा माँ दीदी दाई, का कमी है मोर गुरु बाबा माँ दादा भाई, तो फिर काबर बनत हो ईसाई। तो मैं एक सामाजिक कलाकार हूँ। बाबा गुरु घासीदास के संदेश ला, उपदेश ला जब तक जिंदा रही हूँ तब तक ये समाज में बगराहूँ और समाज ला सुधर जाए ऐसा निवेदन करूँ, यही मोर आशा है।
जी तो सबो रचना आप मन के ही राहत होई सब गाथा
हाँ, आज तक मैं किसी के रचना नहीं गाया हूँ, स्वयं लिखता हूँ, स्वयं गाता हूँ।
जी।
और मोर रचना तो कई झिन गाए हैं, कई कलाकार, बड़े बड़े कलाकार गाए हैं, लेकिन नाम लेना उचित नहीं है।
हम्म हम्म, उचित नहीं है। जी आप मन हा अभी आने वाले युवा पीढ़ी मन ला भी सिखात हो कहीं ना कहीं आत होई तो आप मन के पास।
हाँ, केवल गीत के माध्यम से, स्टेज के माध्यम से, कैसेट के माध्यम से ये शिक्षा देता हूँ। ऐसे अभी मैं गुरु नहीं बने हूँ कि कोनो सिखाए के काबिल नहीं हूँ, लेकिन शिक्षा देता हूँ जरूर।
अच्छा। जी। आप
एक पढ़े लिखे जो हमारे समाज है अभी, एमन और ज़्यादा गर्त में जाते हैं, जहाँ तक नौकरी पेशा वाले आदमी भी मन ज़्यादा।
हम्म हम्म।
तो दूसरा गीत भी वहाँ मैं दे हूँ, यहू समाज पर बहुत बड़े प्रहार है।
पढ़ा लिखा वह डॉक्टर गधा जो बेटी बेटा मांगने मंदिर जाता है, अरे चमत्कारी बाबा से अपने बीबी को चेक कराता है। वो, वो डॉक्टर को मैं गधा और मूर्ख समझता हूँ। वो कोई मंदिर में जा कर के किसी पत्थर के सामने या कोई चमत्कारी बाबा के सामने जाके चेक कराही कि मोर बेटी दे दे, मोर बेटा दे दे, जबकि वह स्वयं डॉक्टर है। ये बहुत लंबा है, एक और है। पढ़ा लिखा वह गीत गायक गधा जो अपना कलाकारी दिखलाता है और माँ बेटी बहन एक संग बैठकर सुन न सके वो ऐसा गीत गाता है। मेरे नवा पीढ़ी के कलाकारों को भी संदेश है और समाज को भी संदेश है कि वो काम मत करो, आप पढ़े लिखे हो, शिक्षित हो, नौजवान पढ़े लिखे बेटी और बेटा ही समाज को सुधारी और सियान मन तो गए, लइका मन लइका है, तो पढ़े लिखे ऊपर हमर महापुरुष मन विश्वास करके गए हैं। बाबा साहब अंबेडकर भी बाद में जाते समय रो के बोली, मुझे पढ़े लिखे लोगों ने धोखा दिया। तो इन इन्हीं महापुरुष मन के विचारधारा ला मैं अपन जीवन में उतार के समाज के बीच जाता हूँ और प्यार मिलते।
जी जी। आप मन कार्यक्रम दे बर जात हो तो अभी का नाम से आप मन के कार्यक्रम चलथे?
सोन चिरैया छत्तीसगढ़ी पंथी लोक कला मंच सोन चिरैया पामगढ़ के नाम से।
जी। जी। के साल हो गए, कब निर्माण करे रहो?
ये ला कम से कम पच्चीस साल होत हुई।
अच्छा।
हाँ, ये टीम पच्चीस साल चलत है। चारे पांच टीम रही से वह ये एरिया में, अब तो हजारों कलाकार हो गए, हजारों टीम तैयार हो गए, गांव-गांव में टीम तैयार हो गए। हाँ,
अतेक साल से आप मन ह पंथी गात आत हो, नृत्य करत आत हो, तो कोई आप मन ला बड़का सम्मान प्राप्त होए है शासन तरफ ले?
शासन तरफ से सम्मान नहीं मिले, लेकिन हर जगह से कम से कम सौ दो सौ शील्ड, प्रमाण पत्र, चांदी के शील्ड, स्वर्ण पदक, रजत पदक, ये सब मोला प्राप्त हुए, लेकिन शासन से सम्मान प्राप्त अभी तक नहीं हुए।
जी।
काबर कि मैं एक क्रांतिकारी कलाकार हूँ और क्रांतिकारी कलाकार के सम्मान शासन प्रशासन नहीं करे। वो जो जेकर सरकार रही ओकर वो दलाली करही, ओकर चमचागिरी करही, ओ मन ला वो सम्मान प्राप्त होथे। और जो क्रांतिकारी कलाकार रथे ओला शासन प्रशासन सम्मान नहीं करे। हाँ,
आप मन छत्तीसगढ़ के बाहर हो कहाँ कहाँ कार्यक्रम दे बर गए हो सर?
यूपी भी गए हों, महाराष्ट्र गए हों, आसाम गए हों और बिहार गए हों, और ये अभी आसाम फिर अब मार्च में ऑफर है।
जी।
और छत्तीसगढ़ के तो हर कोना कोना में पहुंच चुके हूँ, जहाँ समाज सामाजिक कार्यक्रम कराते वहाँ।
हम्म, हम्म।
अब मोला एती तेती छत्तीसगढ़ी छत्तीसगढ़ी वाले मन तो लेगबे नहीं करे, आ मैं जावा भी नहीं।
जी। हम्म, हम्म। जी।
जी सर।
परिवार के बारे में बताओ सर, आप मन के भाई बहनी होथो और परिवार में अभी कौन कौन रहते हो आप मन?
मैं अपन माँ बाप के अकेला हूँ, एक बहन है और मोर पांच लड़का है, एक लड़की है और तीन चार जन के शादी हो चुके हैं और नाती नतनी भी चार ठी हो चुके हैं।
जी। ठीक सर। जायक बेरा में का कुछ संदेश देना चाहो आप मन हा?
अब जाए के बेरा समाज ला संदेश यही है, जो जन्म लिए है बोला तो मरना एक दिन जरूरी है, लेकिन जिंदगी और मृत्यु के बीच में जीवन जो जीना है वही ले जिंदगी कहते हैं।
जी।
नाम तो दोनों में होते, सही काम करबे तभो नाम होही आपके, गलत काम करबे तभो नाम होही, लेकिन सही काम करके अगर ये दुनिया छोड़ के जाबे तो आदरणीय श्रीमान और अनेकों अनेकों उपदेश से और ओकर उपाधि से ओकर सम्मान होथे।
जी। उपाधि दी है। जी।
और गलत करके जाबे तभो नाम होथे, लेकिन नाम के आगे गधा घोड़ा कुत्ता कमीना ओ साला ऐसा था, ऐसे करके नाम लेते।
हाँ।
तो मैं समाज ला ही संदेश देना चाहता हूँ, जिंदगी और मृत्यु के बीच में कुछ ऐसा नेक काम करके जाओ कि पीढ़ी पीढ़ी दर तक आप मन के नाम बने रहे, आप मन के परिवार के नाम बने रहे। यही समाज ला संदेश मोर तरफ से है।
जी। बहुत बहुत धन्यवाद सर, आप मन कीमती समय निकाल के समय दे हो, बात करते खाली आप मन के बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, आप ला भी धन्यवाद। आप एक अभी तक तो कोई इंटरव्यू हमर लेत नहीं आए, एक बार हो रही से गोफेलाल गेंदले के स्टूडियो में, यदि दूसरा आप आपके है और गिरौदपुरी में एक छोटा सा ले रही नो तो चलता फिरता है। और मैं बहुत आशीर्वाद देता हूँ भतीजा ला, आकाश अनंत जी ला, जो मोला बुला के आपके चैनल में मोला रूबरू करवाई, इसलिए आप ला कोटि कोटि धन्यवाद। आप ला भी बधाई, ओहू ला भी बधाई और सबो जनता के चरण छू के प्रणाम है, सत सत नमन है। जय जोहार, जय सतनाम, जय छत्तीसगढ़।
तो संगवारी एक साथ ये इंटरव्यू ला आखिरी करथन, कैसे लगी जरूर कमेंट करके बताओ। मिलथन नवा कलाकार के संग में, देखत रहो अपन Mor Mitan channel. जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।